Hello everyone, welcome back to my channel PRASITU recipes. आप सब कैसे हैं फ्रेंड्स? I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं शेयर करने जा रही हूँ बिना बेसन को यूज़ किए हुए आलू के आप चटपटे पकौड़े कैसे बना सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। और आलू के पकौड़े बनाने के लिए हमने ले लिया है चार आलू। तो एक पिलर के सहायता से इसका जो छिलका है उसे हम हटा के साफ़ कर लेंगे। तो आलू का छिलका हमने हटा दिया है। एक बाउल में पानी लेंगे और उसी में हम आलू को डाल देंगे। अगर इसे हम बाहर रखेंगे तो आलू काला पड़ जाएगा। और इस तरीके का एक हम लेंगे मोटा ग्रेडर, पतला वाले से नहीं, जो मोटा होता है, ताकि जो हम आलू को जब ग्रेट करेंगे तो हमारा आलू lachedar बने। तो इसी बाउल के ऊपर ही इसे हम रख देंगे और आलू को अपने ग्रेट कर लेंगे। तो देखिए जो हमारे आलू के लच्छे हैं कितने बड़े-बड़े और अच्छे निकले हैं। इसी तरीके से हमें अपने सारे आलूओं को ग्रेट कर लेना है। और ग्रेट कर लेने के बाद आप देख सकते हैं जो हमारा आलू है इसमें बहुत ही ज़्यादा स्टार्च होता है, तो इसे हम तीन चार पानी से धो के अच्छे तरीके से साफ़ कर लेंगे ताकि जो आलू का स्टार्च है वो सारा निकल जाए। तो आप देख सकते हैं जो पानी है हमारा बिल्कुल साफ़ है। और हाथों से इस तरीके से आलू को निचोड़ के इसका हम एक्स्ट्रा पानी निकाल लेंगे। और एक कॉटन का तावल लेंगे या कोई भी कपड़ा ले सकते हैं, उसके ऊपर डालेंगे और उससे हम आलूओं का जो पानी है एक्स्ट्रा उसे पोंछ करके ड्राई कर लेंगे। तो आलूओं को हमने अच्छे तरीके से पोंछ लिया है, जो इसका पानी है वो बिल्कुल सूख गया है। इसे हम निकाल लेते हैं एक बाउल में। और अब इसमें हम ऐड करेंगे फ्रेंड्स फोर टेबल स्पून corn flour. तो corn flour में हम इसके साथ में और ऐड करेंगे फोर टेबल स्पून maida. दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाला है, आप मिर्च कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। और वन टेबल स्पून अदरक लहसुन कद्दूकस किया हुआ। उसके बाद इसमें हमने ऐड कर दिया फ्रेश कटा हुआ हरा धनिया, half teaspoon chilli flakes, half teaspoon जीरा, थोड़ा सा बिल्कुल हींग ऐड करेंगे और नमक अपने स्वाद के अनुसार, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। और इन सारे चीज़ों को हम अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। तो फ्रेंड्स इसे हम हाथों की सहायता से ही मिक्स मिक्स करेंगे। तो स्टार्टिंग में ये थोड़ा ड्राई लगेगा, लेकिन जैसे जैसे इसे हम मिक्स करेंगे तो ये आलू जो है वो अपने से ही पानी छोड़ेगा और ये अच्छे तरीके से मिक्स हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं, देखिए इस तरीके से हमें अपने सारे आलू को मिक्स करके अच्छे से रख देना है। और इधर हमने कढ़ाई में डाल दिया तेल और ये गर्म हो गया है, तो हम अपने पकौड़े को एक एक करके डाल देंगे जितना कि हमारे कढ़ाई में आ जाए।
तो फ्रेंड्स, अगर आपके पास बेसन नहीं हो तो आप इस pakode को एक बार बना के ज़रूर ट्राई करिएगा। बहुत ही क्रिस्पी ये पकौड़ा बनता है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो बस एक चाकू की सहायता से देखिए, इसे हमने उलटते पलटते हुए दोनों साइड से जब तक कि ये गोल्डन कलर का नहीं हो जाता है, इसे फ्राई कर लेना है। तो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पे नए आए हैं और आपको हमारी recipe अच्छी लगती हो तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपको ये recipe कैसी लगी। Thanks for watching, bye bye and take care.